लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और रेल आइकुन को प्रेस करें करें खंडें क्रें बित बाइब को प्रेस के लिए में अल्ट्रा चनल्स करेंगी अल्ट्राइब करें इंडें。 झाल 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 गो आती भाल याल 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 कि वासू स्पोर्स मीट में चलते हैं स्पोर्स से ब्रेट वीक हो जाता है और मुझे यह सब पसंद नहीं मैं नहीं आऊंगी सारे स्पोर्स में हमारी टीम जीत रही है क्या हमारी बगवास टीम तो तो फिर वो देखो वो जो वहां दिख रहा है वो है बगवास नमबर वन और वो वो जो दिख रहा है ना वहां पर वो है बगवास नमबर टू और इसके आसपार जो खड़े होकर सब चिला रहे हैं ना वो सब उन्हीं के बेवको फ्रेंड्स हैं उनका खेल देखने जाओ मैं नो नो I have better things to do 2 attention studentsश वह और गहाँ प्राइस डिस DRES distractions कि अरे तु यहां बैटना यार अरे बैटना तु क्या लड़कियों से डड़ता है चल वह बात नहीं है यार चल उठना यार क्या करें चल इंटर कॉले स्पोर्ट्स में आज सब तु इन लोगों को देखें डर रहा है करेंगे ना तो हमें इशेक कर लेगी माटन शॉप तुझे ही कह रहे हैं अपनी शकल देखिया इनमें मेरे दोस्त को जानती हो बॉक्सिंग में चैंपियन है तो क्या हुआ उसे हिंदी में टी मांक्स मिले थे बैटमिंटन में प्राइ अगांस में जीरो ग्रिकेट में फिर्स्ट प्राइज सेकंड प्राइज मिस्टर अनु इस फ्रम सेंट एलेक्स कोलेज इन्हों ने बहुत अच्छा कोफॉम किया है हम सब करफ से इने बहुत बहुत बदाई है ए कभी देखा इसे शील्ड कहते हैं फॉस्ट यां वीकॉं में यूनिवर्सिटी में फिर्स डाइव असुन्दरा हमारे प्रिंशिपल से शील्ड देंगे ये ये याे बेक्यों आयो स्पीच देने ना अशाया आपने सब को प्राइज दिया कम से कमी स्पीच आम इम मैं आम अब्रेट प्रिंस्पा अग्र्द यपाल लेक्टरा वी इन यॉर लेमिट्स अंडरस्टैंड समझ गया सर बहुत बड़ा स्पीश लिखकर लाए हो हैं हिंदी में हैं आज की जमाने में को हिंदी में स्पीश देता हैं आप इंगलिश में वीक हो एक काम करो मेरा स्पीश कहतम होने कब तुम अपना स्पीश दे अब दूब्स देवताओं का नाम मैंने लिया था क्या मैं अब इंप्रोवाइस किया सर जरुत नहीं है जो कह रहा हूं सिर्फ वही कहते जाओ चुप चाप तुड़े आज के दिन अब कॉलेज डे हमारा कल्चर का दिन है यूनो आप लोग नहीं नाट नो? नो वो नहीं नहीं तुट नो? ये वो नहीं नहीं है ये जानना मतलब जानना जानना है ये वो जानना है यार मिस्टेक है अन्य गलती की है शुटथ चुप हो जाओ not them you आप लोग नहीं आप not me you मैं नहीं आप कॉलेज में बड़ा च्छेद नहीं बड़ा च्छेद नहीं यह मुझे दे रहे हैं कितना बड़ा सम्मान है कॉलेज में च्छेद है मैं मैं कॉलेज से जल बहुत चल्बाशल हुर अले नहीं मुझे और जाए तालिय ना बजाए ये लुश्रू करें सर्थुम जो चाती हो वो जबाएंगे लाइट्स आफ दादा जी, दादा जी, ममा, कमाल है, घर में कोई भी नहीं है, कहाँ छलि गए, तॉंबरेंच, थेंक्यू आपको कैसे पता चला, क्या हो गया, बॉक्सिंग दादा जी, बॉक्सिंग, बॉक्सिंग, अरे बेटा, ये मार पिट वाला खेल खेलना जरूरी है क्या, डैडी कहा पर है क्या कह रहे हो मैंस देखने नहीं गए थे क्या है है कि अधिकल्स ट्रव्व बात कर रहा हूं डैडी के साथ कर दो ना उन्हें तो आक जांते हैं काम के समय कोई कॉझ नहीं लेते कोई बात नहीं मैं उन्हें फोन करता हूं न पिक्स रिस्पॉंसिबिलीटी इन प्राइट अप्राइट इन पोगार्ड राइट पाइट शेशंग जाएंग है टिस विलियम टैडी में है। मीटिंग में मैं जानता हूं उनने फोन थो मुझे उनसे बात करनी है। प्रिस्क्राइब चाहिं कि तो रहें और जो एंगेविट नहीं दे सकता हूं, इस अनदर गोई गेविट तो इम लिगिर मैं भी फो जब टो इंगेविट विज़े पिशोलेगें वेंगें वेंगेंगें यहांगें वाद प्राइब कलते हैं ना पॉट फोन रहें पड़िस यूंज फिरेशन सब्सक्राइब नहीं मांकर नहीं यह क्या लेक्ट्रार को बेभी पिपि कि बला रहे हो स्टूडर्ट समझक का बेभी का हसा बैब लेक्ट्रार पता चलता तो इन्हें बमी बोलते क्या है सब्सक्राइब क्लास में आओगे तभी तो पता चलेगा ना कि कौन लेक्चरर है और कौन स्टुडेंट है अरे यह क्या कर रहा है यहां पर रहा कंदे पर से हाथ आओगे सॉरी सर मैंने आपको स्टुडेंट समझ लिया थे सब्सक्राइब करते हैं कैसे पता चलेगा कि कौन स्टुडेंट है कौन लेक्षर चलो जाओ अपनी जगे खड़े हो जाओ सभी लोग काओ गुड मॉर्निंग सर नमस्ते मैंडम अरे मुझे नहीं कहना है तुम लो बोलो नमस्ते मैंडम अभी तुम सब जाओ अच्छ चल करने लेकर आगे अरे वो सब छोड़ो डाना कहां है दाना कहां गया के तुने दाना खाया क्या भाई दाना भी कोई अब हम पैसे किया है तो फिर मेरा पैसा का होगा क्या चाहिए यह कभी नहीं हो सकता है तो फोन करके पैसा लाने करना मैं अच्छे से जानता हूँ वह तुम सब को अंदर कर देगा क्या कहा भे तुने पैसा नहीं देगा फोकट में आता है पैसे तो मैं निकाल करी रहूंगी कोई हमारे पैसे खा नहीं सकता निकाल पैसे कहीं से बिला पैसे तो चाहिए ही तुझे तुमें ठीक कम दोगी पैसे नहीं देगा पैसे नहीं देगा फिस एक वोनुगी नइए आणिवा आपक भी ऐसा है बोला देख ले आ और जालूय एक टुक्रेब खर दूँगी तेरे पैसे नहीं देगा पैसे नहीं देगा बोल जनती तेरी मा को पैसे चेहे है पैसा किस तरह से वसूइल किया जाता है देख लिया ना तुन्हें गुड मॉनिंग डड़ी रात को फोन क्यों किया था जी वो बच्चे ने बॉक्सिंग में कब जीता था तुम्हारे कप या जग जीतने से मुझे कोई फाइदा नहीं होगा अच्छे माक्स लेकर और अच्छे से बिजनेस स्कूल में पढ़ाई करके आओ अपना बिजनेस भी डेवलप होगा और मैं भी खुश हो जाओंगा कल तुम्हारे फोन की वज़े से तीन मिनट वेस्ट हो गए फिर कभी ऐसा मत करना अब तुम जा सकते हो हाँ हा दुत अनिया हर प्रिएट के पहले पढ़ाने के लिए हाथ भी ना पढ़ता है थकाहर्म मिताने के लिए सोड़ब पीना पढ़ता है रवान करें याशा किसी के साथ ना हो नहीं कभी नहीं कभी नहीं पिन का इंखत मुझाता है दिमाग भी कमज़र हो जाता है अब लोग हमेशा लेक्टर स्टाफ रूम में गुंते रहते हैं यहां पर बैठकर इधर उदर की बाते करोगे लाइबरेरी बैठकर के कुछ पढ़ाई करो तो अच्छा रहेगा तुम कर रहे हो अब हम कुछ भी करें उससे आपको क्या तुमको शर्म नहीं आती लेक्टरर गाइड देखकर कॉपी करेंगे तुमने किसे देखकर कॉपी किया था मेरे पेपर्स को ना तुमारी किसमत अच्छी थी कि तुम प्रिंस्पल बन गए और मैं लेक्टरर ही रहे गया जैसे घसियारी की आंसर शीट से कॉपी किया तभी तो से प्रिंस्पल बन पाया अगर पड़ोस वाले से कॉपी करता तो मैं अब तक आई एस ऑफिसर बन चुका होता ज्यादा मत बोलो फ्लैश बैक में देखो आप हमसे ज्यादा गंदे स्टुडेंट थे लेकिन वह बात हैं और खुद को प्रिंस्पल कहते घूमते हो अचा सुरों अगर खुद को प्रिंस्पल मानते हो तो फिर एक काम करो कॉलेज के स्टुडेंट्स को बिना किताब के पढ़ा कर दिखाओ यह सोहन बाबू अपना हेयर रिंग कटवा देंगे चालेंज चालेंज हंडड़ पर करके एक दिन मैं भी प्रिंसिपल बन जाओंगा हां हां हुआ है गुद्ध मॉर्णिंग गुद्ध इवनिंग नहीं पढ़ाई में अपनी लगन दिखाओ लेक्टर को कैसे परशान करना है तुम नों यही सोचते रहते हो ना लेकिन मैं उन में से नहीं हूं संजी और कमपनी बारंशेक बाइच परटी फाइफ थाजन एक अवरल बैंक में डिपोजिट करना वन लाग जीड़ो टू जीरो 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 वन लाग दोजाए आपने गलत लिखाए सार गलत किया है मतलब देवानने तो ऐसे ही लिखा था इंपॉसिबल जो लिखाए बि सब्सक्राइब करें नहीं होगा गलत लिख दिया क्या इसका मतले वो देवानन भी रॉंग है वह क्या है कि तुम लोग का टेस्ट देना चाहता था इसे मैंने ए प्लस बी स्कॉयर फार्मुला के अधार पर किया था अकाउंस में यह फार्मुला अपलाए नहीं होता है तुम मेरी बहुत अच्छी शिश्या हो देखा सबको इसके जैसी पढ़ाई करनी चाहिए कॉपी करके पास कर सकते हो यह कभी मत सोचना मैं ऐसा होने नहीं दूंगा मेरी एक बात याद रखो अगर इश्वत देकर तुम लोग लेक्चरर बन भी गए तो उसका नतिजा इस तरह पास करना चल्दी किया कर रहा है तुम सब लोग क्लेज क्यों आते हो पढ़ाई करने पढ़ाई करने के लिए आज तक कभी भी तुम लोग क्लास में टाइम पर आए हो किसी लेक्चरर को सुना है सुनने की जरूरत नहीं क्लेवर सब जानता हो तूने मुझे कहा हां रे कहा क्या कर लेगा तुम जैसे लोगों सा मजे बात ही नहीं करना हाट हट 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 बहुत मजाक उड़ाया तुमने मेरा इन लड़कियों की वज़े से हमारे जैसे युद्ध को रिस्पेक्ट नहीं मिलती है तुम यूद्ध हो क्या रोज कॉलेज में आकर प्लेशन लिखना पड़ता है वेंकटेश कल अमने कहां तक सिखाया था क्या देख रहे हो है कल कहां तक सिखाया था बताओ क्या सर आप रोज मुझते ही क्यों पूछते हैं मैं तो हर रोज बताता वो बताने के लिए बोल रहा हूं सिखाने वाले को याद नहीं तो शीखने वाले को कैसे याद रहेगा अच्छा हम भूल गए तो तुम याद नहीं दिलवाते कोई बात नहीं तुम लोग बहुत जानते हो ना रवी तुम बताओ कल मैंने कहां तक सिखाया था वो सर मतलब वो एक्चुली वो किता भी बहुत मोटी थी सर उससे इसे पूछ कर अपना टाइम क्यों मेस्ट कर रहे है सर यह लोग तो क्लास में ही नहीं आते हैं और नाहीं पढ़ाई में ध्यान है आप बाट और बॉल के बारे में कुछ भी पूछ लीजिए बिल्कुल सही जवाब देंगे तुम लोगों की प्रिंसिपल को कप्लेंट कर दूँगी चुप चाप बैढ़ जाओ कमीना मुझे क किस ने कहा क्लास में मुझे किसी ने कमीना का इसलिए लेक्चरर को मुझे माफी मागनी पड़ेगी लड़िचों के मूँ तुम लगोगे माफी मैं मागूंगा कमाल करते हो तुम तो यह कब बना लिया तुम लोग ने अभी बना यह पूरा बैंची दूसरा यूनियन है इस देश में एक यूनियन और पार्टी बन जाती है तुम डर क्यों रहे हो यार तुम तो कॉलेज के चैंपियन हो तुमको प्रिंस्पल सहाब बुला रहे हैं किसे बुला अभी मुझे अभी जाना इसमें डरने क्या बात है तुम जाना यार ने तो सबको बुला लें तुम पास नहीं तो तो इसकी वज़ा सिर्फ तुम ही हो कि कॉलेज बंद हो जाएगा तुम्हें पढ़ाई करने की जरूत नहीं है तुम्हारे पापा फंड बेजते हैं इसलिए मैं दसमार्क उसके देता हूं लेकिन तुम्हें पास होने के लिए और दसमार्क चाहिए होंगे लेकिन वह तुम् मैं बहुत अच्छी तरह से पढ़ाऊंगा पका सिर्फ मैंने मना किया ना पढ़ाई करने की जरूत नहीं है अंसर शीट में कुछने कुछ लिख के चल जा उसे वाइट मत छोड़ना बाकी मैं संभाल लूँगा लेकिन क्या लिखना है से तुम आंसर शीट में तीन बर कॉ पढ़ाई यह तो बहुत मुश्किल है यार चल में लाइबरी में चाफिर पढ़ते हैं अरे चला कुछ नहीं होगा तो मेरी बात मानती ही नहीं अरे छोड़ो ना यह डाइग्राम देखो तो मेरी बात सुनना मैं सही करने हूं तो नहीं नहीं तो पुरा खुलम-खुला ल पढ़ने में देखा यह तो अरे यार इतनी किताबे पढ़ूंगा तो यह मरी जाओंगा चल पढ़ाई करते हैं आज़ा सॉरी बोलने से क्या होगा पहले बुक्स उठाओ जल्दी क्यों रे उसका चैरा क्यों देख रहा है इसे भी तुम रे कह रहे हो हां रे तो क्या रे क्या कर लेगा हूं एई तुम उख उठाओ क्यों रे शायद तुम लोग रॉंग अड्रेस पर आ गए हो असल में तुम्हें जहां जाना है ना वो प्लेग्राउंड वो वहां पर है इसे ना लाइब्रेरी कहते हैं यह ना स्कुएर होती है और यहां पर ना सिर्फ और सिर्फ बुक्स मिलती है तुम लोगों को जहां है को अब मूबं करने के लिए हम लोग यहां पर आए है था है क्या सq कि अगाउंट कि किताब नहीं है टेलिफॉण wavel really तरी टेलीफोन डिरेक्टरी तमझ गए ना यह कौन से किताब है पता नहीं क्या पर नहीं है कि आ जो बातंने का विन मैं सांगे लेकिन मैं मैं प्रिंस पल हुआए यह कम उस्प्राइब उसेखाराय आजो है Lynn गाना ओंड कोई देशी होना तूम लोग कोई एक अड़नशी टून बजा रहे प्रैक्टिस बहुत होगी देर हो रही है अब चलो सब लेकिन क्रिश्णा कौन मारे लड़की को भीजा था बहुत अच्छा लड़का है क्या हुआ आया था मैडम लेकिन क्लासिकल डांस कहा तो डर कर भाग गया उसे बिलकुल भी अकल नहीं है मैडम तुम लोगों ने उसे डरा कर भगा दिया होगा लड़कों को कैसे मैनेज करते हैं यह मैं जानती हूं मैं दूसरे लड़की को बुला कर लाओंगी ठीक है आप चप्ति अ कर लेकिन मुझे भैलुकर दमानी मैडम हमारे ड्रामा में यह रोल सब्कूर को लड़की का रोल हम लड़की को बिस को सब्सक्राइब तूं मेरी बेज़ती करो ने माइकल जेक्सन का रोल है वहां सोले लड़किया वेटिंग में है मैडम नहीं पर तो जा रहे हो जारे हो तुम तुम मैंकल जैशन का के तब क्रिष्णा का गेटब दिया है सब क्या किया मैडम नहीं सर मैंने तो इससे कृष्णा भगवान के बारे में ही बताया था लगता है इसने कुछ गलत सुम्या मेरी कोई गलती नहीं यह जूट बोल रहा है लेकिन तुम्हारा तो अच्छा ही देख रहा है लास्ट ताइम इसी गेटब मैंने टमाटर जूते खाया थे थिक से बात करो और हिंदी में बहुत करो अची तरह से यादे बास्ट याप कैसे पासवेते बुझे माट लैश्पैक में नहीं आपका देवा नंता सर्व अरे इसे क्यों जो कीचे रहा है इसे तरह का रोल लाज़ कॉन देखेगा आपको डांस करवाने ना तो किसी अच् रवी रवी तुम सब में इतने अक्यों हो तो पर बढ़ाए से क्यों ड़ते हो वो इस बॉल को वह उस बास्केट में डालो तुमने यहां से बास्केट में डाल दिया मतलब तुम्हारी कॉंसेंट्रेशन बार बहुत अच्छी है यही कॉंसेंट्रेशन अगर स्पोर्ट के साथ साथ तुम पढ़ाई में लगाओगे तो डेफिनेटली टॉप रैंक से पास हो जाओगे ए रवी आना बास्केट बॉल आना जल्दी चल यह क्या नाटक कर रहा है चलो रे यहां बैट करके टाइम क्यों खराब कर रहा है चला हमारे साथ टेक के और सब्सक्राइब मुझे देख करके क्या मुझे एक डाउट मैंने अभी तक अपनी शाट ऊपर नहीं की और तुम्हें डाउट हो गया जाकर बैटो अब मुझे अगर डाउट होगा तो मैं किसे पूछूँगा लाइफ में सबको डाउट होता है खुद स्वाल करना पड़ता है वहां पस उल्टा क्यों बैट गए सीधा होकर बैटाओ अच्छा लेक्चरर को फेस करना सीखो क्लास का यह फंडामेंटल नियम है मैं उल्टा होकर बोलो चलो जल्दी बताओ मैंने क्या पूछा है वेनु तुम बताओ रोना बंद करो मेरी क्लास में आशू मत बहाना अब कुछ भी किजिए सर मेरे दिमाग मत खाईए क्या मतलब तुम बहुत बड़े विद्वान हो क्या देखो कैसे बात कर रहा है तो तुम बताने वाले नहीं हुआ मेरे साथ को राजनीती मत के लिए है राजनीती मुझे पता दा त17 रूगे तब पता चले यह दिम राता है तुम मताओ लॉस होगा सर क्या लॉस होगा है अब बैट जाओ लेकिन तुम तो प्रॉफिट में हो बैटा है तो नहीं प्लीज क्लेश सॉरी जॉरी। पासकर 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 जल्दी आरे क्या रहेंगे नहीं नहीं मुझे पढ़ना है यह क्या बात हुई भाई लड़की आ गए तो तू अपने दोस्तों को भूल जाएगा क्या है छोड़ों उने ध्यान मत दो हो कि कहीं कर जाएगे चल्ड़ कि शुर्ण नाश्ता खार यह खाना खा रहा है नाश्ते का 10 रुपया खाने का 20 रुपया जहां कोई भी ना आता जाता हूं वो जगह दिखाता हूं चलिए सौरी सर हम वैसे लोग नहीं है हम पढ़ाई करने आये हैं जूट क्यों बोल रहे सर आप लोग जवान हैं पार्क में आकर पढ़ाई कर रहें ये बात कोई मानेगा क्या कोई अंदा भी ये देखकर बता सकता है कि आप लोग लावर्स हैं चलिए सर वसु एक अच्छी जगह है चलो किसी दूसरे पाप में नहीं मेरे घर पर अब इस घर में कि इस घर में कितने लोग रहते हैं मैं और मेरे डैड इतने बड़े घर में सर्फ दो ही लोग हमारे घर में कितने लोग रहते हैं जानते हो मैं ममी पापा आंटी चाचा चाची उनके दो बच्चे और पापा के साथ काम करने वाले चार लड़के मेरे दादाजी उसटाज सब कुछ बस यह较 और ये इनकी नमस्ते और यह रंजना हमारी हाउस की पर है और तुम्हारी माँ नहीं है बेठी मैं ही इसे बच्पन से पाल रहा हूं तो इसलिए रड़कियों से तुम इतना ड़ते हूं तो तो टोटल हो गया लगता है बड़े सहाब आ गया कि चलो अंदर चलकर पढ़ाई करते हैं कि दत्तरा जी माले आई यूएस से मेरे पार्सल आने वाला था आया क्या आया था साहब उसे मेरे रूम में पहुंचा दो रंजना आई यह सब क्या है रभी भावु की क्लाप्नेक आई है वो दुमें साफे पढ़ाई कर रहे हैं वो मेरे सामराज्य का बारिस बेटा को तो जानते हो ना यह उनकी पत्नी है मिसेज मेहता आज रात मुझे कंपनी देने आई है नमस्ते अंटी है डार्लिंग यह कौन है बेटा यह मेरी फ्रेंड है डड़ी वसू कम इसका नाम वुशु है डड़ी मेरी ग्लास्विट तुम्हारे पिताजी क्या काम करते हैं दूद का व्यापार करते हैं तुम एक करोड़ पती के बेटे हो मेरे 200 करोड़ के इग लौते पारिस हो इस तरह दूद बेशने वाली या गोबर उठाने वाली थे तुम्हें बात नहीं करनी चाहिए डैड़ी यह मेरी फ्रेंड है डैड़ी इसके समने ऐसी बात करना यह अच्छा नहीं लगता हो तुम मुझे समझा रहे हो नता रहो इस लड़की को अभी बाहर प्लीज डैड़ी डैड़ी वह नो टार्लिंग यह फादर इस राइट मांकर खाने वालों के पिछे तुम्हें घूमना नहीं चाहिए शड़ाप रभी जाने तो उसे घर आयोई मेहमान की बेज़ती कर रहा है वह कूल डार्लिंग कूल डार्लिंग मैं अगर उसे गुस्ता ना दिखाऊं तो वह कंट्रोल में नहीं रहने वाला है कि इस सिचुएशन में क्या बात करनी है मुझे पता नहीं पर आज अभी से तुम अखेले नहीं हो मैं हूँ तुम्हारे साथ चाहे तुम्हें कोई खुशी हो क्या कोई दुख हो तुम मेरे साथ शेयर कर सकते हूं मेरी माँ कैसे थी मैं नहीं जानता वह बच्पन में चली गई फिर मेरे पापा ने दूसरी शैदी नहीं की लेकिन रोज मेरे घर में गेस्ट आती है जिस तरह तुम प्यार से बातें करती हो वैसे मेरे डैडी ने आज तक मुझसे कभी बात नहीं की इसलिए कैसे रियाट करना है यह बिना जाने मैंने तुम्हें हग किया अब से हम दोनों के बीच सौरी धायंक्स नहीं होना चाहिए ओके मेरे पिता जी बीटा चाहते थे पर जब मैं पैदा हुई तो वो मां से बहुत नाराज हो गए और गुस्से में दादा जी ने भी अपनी सारी जायदाद आंटी को दे दी आंटी की हांके बिना पिता जी कोई काम नहीं करते अच्छा बाई बाई बच्चों की तरह हरकत क्यों कर रही हो बाई का मतलब क्या होता है जानते हो सही सलामत जाईए इस फ्लाइट में मेरी भी कोई पहचान का होगा इस बात का मुझे पूरा भरोसा है ओ ऐसी अगी बात है तब तो थैंक्स किसलिए क्योंकि बाई तुम बहुत बार बोल चुकी हो आजा रवी यह मेरा है और भाई यह को नहीं की अच्छाइब यह मेरा क्लासमेट है क्यों कितने दिनों से कहानी चल रही है यह फ़ापा पिना सोचो समझें इसी बाते मत कीजिए वो मेरा फ्रेंड है जरा नखरे तो देखो इस लड़की के आधी रात को लड़के के साथ घूम रही है बात पूछ रहा है तो कहरी है मेरा फ्रेंड है बेवकुफ समझती है आंटी आप हमारी बातों में टांग मत अड़ाया कीजिए जरा कियो भै तो ही रवी है ना यह क्या प्यारवार का चक्कर है तेरी इतनी हिमत तु शंकर भाई की बेटू प्यांगा लेगा है यह सब क्या कह रहे हो ज्यादा प्यार का भूच चड़ गया है तुझे तो कॉले स्टुडेंट है ज्यादा शान पत्ती करेगा तो अच्छा नहीं होगा तुम्हारे पिताची के भीजे हुए गुंडे रभी को मार रहे हैं मैंने अब तक वसू से प्यार नहीं किया लेकिन अभी मैं कहता हूं मैं उससे प्यार करता हूं जो करना है वो करो जाकर बोल दो अपने शंकर भाई को जाओ क्यों रभी क्या हुआ तुम्हें तुमने अपने घर में हम दोनों के बारे में क्या कहा था हम दोनों एक दूजे से प्यार करते हैं ऐसा कहा था क्या पापा का है क्या हुआ बेटी पापा को जरा भी अकल नहीं है कुछ से मैंने कह दिया कि मैं उससे प्यार करती हूं और उससे शादी करूंगी तो नोने कॉलेज में गुंडे भेश दिये यह सब क्या है मां हर बात में लड़ाई छगड़ा तुम दोनों की बीच में कुछ तो तब इतनी तकलिफ हो रही है अगर प्यार नहीं करती तो इस तरह से मेरे पास नहीं आई होती है कि तुम जिस तरह मुझसे प्यार से बात करती हो वैसे मेरे पापा ने मुझसे कभी प्यार से बात नहीं की इसलिए कैसे रियाक्ट करना है मैं समझ नहीं पाया और तुम्हे पूर्ट कर बैठा इसा कुछ नहीं कि लेकिन जब वो गुंडे आये थे तो तुमने कहा कि मैं वासू से प्यार करता हूं प्यार करता हूं जो करना है वो कर ले यह बात हर कोई नहीं कहता है एक प्रेमी ही कहता है और तुम दोनों की बीच है हाँ वो मेरा पती है मैं उससे प्यार करती हूं और उसे से शादी भी करूंगी ठीक है ना तुम दोनों की बीच में कुछ तो है ना तुने का उससे प्यार करती है उससे शादी करेगी वो तेरा होने वाला पती है है ना ऐसा कुछ नहीं है ये मुझसे मत कहना प्यार करती है ना तभी इतनी तकलिफ हो रही है अगर प्यार नहीं करती है तो इस तरह से मेरे पास नहीं चुदोद। आज मैंने तुम लोग को पढ़ाया कुछ डाउट है तो मुझसे पूछो कुछ भी समझ में नहीं आया सर एक बाई फिर से बताईए ना वाह फिर से बताना होगा यहां पर दिमाग फ्री में नहीं आता है बाई कि बार बार पूरा बताऊंगा एक बात याद रख लो कभी ऐ यह में डाउट है तब ही पूछा करो समझ गये कितना नाटक करता है यार तु अरे लड़की तुझे देकर हंस रही है तो पास में जाकर उसे बात करना ऐसे पागलों की तरह हरकत क्यों कर रहा है वैसे भी तो तेरा मन हो रहा है ना कि उसे फोन करके उससे बात करें तीरा दिमाग खराब हो गया है उससे लड़कियों से बात करना ही नहीं आता है क्या हो गया है तुझे आज पहले तो तुझे उसकी कोई भी बात पसंद ही नहीं आती थी और अब बताने में उससे अपने मन की बात क्यों नहीं कह पा रही है कर दो कटी का सॉरी तुम वेट करोंगी यह सोचा नहीं था बोल नहीं तुमसे बात पूछना चाहता था लेकिन कैसे पूछूं यह समझ में नहीं आ क्या कहा कुछ नहीं तुम बोलो ना अगर मैं बोलूगा तुम्हें बुरा तो नहीं लगेगा तुम्हें बुरा तो नहीं लगेगा तुम्हें बुरा तो नहीं लगेगा ऐसा कह रहा है कहीं मुझे आले भी तो नहीं कहने वाला है पता नहीं मैं क्या करूंगी है हां हां बो यह पर बोर्णिंग बेट जाएए अभी मैं अकाउंट्स को बोर्ट पर लिखोंगा आप लोग उसे अपने अपने नोट बुक पर लिख लीजे बाद में उसे याद केसे करना मैं बताऊंगा ओके क्यों बच्चे लड़का और लड़की एक साथ इस प्लास में नहीं बैठेंगे समझ गया है चलो हटो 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 सर आपके ऐसे सोचने के वज़े सी हमारा education system इतना बिगड ग्या है सर मेरी वज़े से बिगडा है तो जरा बता दो मेरी वज़े से कैसे बिगडा है बिल्कुल सर आप एक लड़का और लड़की को दूर दूर बिठाते हो उससे एचा पास बिठाये करो दोनों में बाच्चित होगी, दोनों में दोस्ती होगी, और बहुत अच्छी-च्छी बाते कर सकते हैं दोनों, और वैसे भी यह लड़कियां जो हैं, यह इसी तरह की सोच रखती हैं, वो लोग इसके बारे में, यह लोग उनके बारे में सोचते-सोचते, आप बोर्ड पर क लिखना है पहले ऐसे लाइन खीचनी है और एक-एक करके अपने नोट बुक पर इसे बनाना है लो भाई हो चुकी अब पढ़ाई छोटे मालिक आए है अरे डैड आपको आकर कितनी देर हुई है इसे तो आप अच्छे से जानती है ये वसु है मेरी दोस्त और इतना ही नहीं हम दोनों एक दूसरे से प्यार भी करते हैं और इसके पिताजी शंकर यादव मुसाराम बाग में बहुत बड़े दूद के व्यापारी है चलो वसु पढ़ाई करते हैं आओ ना दूद बेचने वाले फकीर की बेटी से मेरा बेटा प्यार करता है नाम है शंकर यादव उसे शंकर पहलवान के नाम से भी लोग बुलाते हैं वो लोग मुसाराम बाग में रहते है उस लड़की ने मेरे बेटे को ऐसा फसाया है कि वो उसके पीछे पीछे गुमता रहता है तुम क्या करोगे मैं नहीं जानता लेकिन अपसे वो लड़की मेरे बेटे की और आप उठाकर भी नहीं देखे शंकर कहा है शंकर घर में नहीं है चाय प्योगे क्या कहा गया वो एई जानता पर उसने किया क्या कमिश्टर साब ने बुलाया है यहीं है तो फिर कौन है यही है संकर पताया वो नहीं है चल गूर क्या रहा है चल पुलिस वाला जिससे मेरे भाई पर हाथ उठाया कौन है तुझे ता मैं छोड़ूंगी नहीं कौन है बता आप आप यहीं देख्या रहा हो गाली निकालो जल्दी से चलो जल्दी करो जल्दी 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 चलो जलो जलो चलो उसके पीछे देखती हूं आज उसे हुआ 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 है रुका हुआ हुआ है बारात में आया है क्या जन्यली तो हुआ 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 है राजेंद्र भाई का नाम कभी सुना है दो सो करोड का मालिक है वो अब आप बिजनस्मेन बहुत सारे धंदे हैं उसके उसके लड़के को तुम्हारी बेटी ने जाल में भसाया है कि अपनी बेटी को समझालो वही तुम्हारे लिए अच्छा होगा सुनिये लालच बुरी बला होती है ज्यादा लालची तुम मत बनो वरना बरबाद हो होगे अब भी वक्त है समझ तू क्या उस राजेंदर की बात कर रहा है वे उसे बोल पहले अपने बेटे को कंट्रोल में रखे उसके पास बहुत पैसा हो सकता है लेकिन उसे मारने के लिए सिर्फ एक चाह कुई काफी होगा हाँ हैस्ता लड़की को आगे मत पढाना ऐसा दीदी ने मुझे बहुत पहले कहाऊ थे ठीक है तो मिस तरह के कपड़े पहनती हो एक छोटी बच्चियों यह सोचकर हमने छोड़ दिया था मैंने बहुत धंदे कि लेकिन एक बात आज तक कभी नहीं हुई कि पुलिस मुझसे टकराई हो पबलिक मुझे देखके थर थर कामती है लेकिन आज क्या हुआ यह सब कि दोबारा अगर तूस प्यार के चक्कर में पढ़ी ना तो मैं तुझे उरुसे तोनों को काड़ दूआ अब जो भी कर लीजिए मैं रवी को नहीं भूल सकती भूला हो मैं मेरी बिच्ची कींजस बचाने कि कोशिश कर एहां हो मां एय तेरी बेटी जो यह बोस्ते कर रहें हम नहीं रहे किया जिन्दा, हम बड़े नहीं हुए, हमने तो प्यार नहीं किया अब दुबारा मेरे सामने, मेरे इवाके में या फोन पर किसी भी तरह प्यार का नाम सुना तो तेरे टुक्ले टुक्ले करके बाहर जानवरों को खिला दूगी, समझी कि अज़ को यह ä। झाल झाल तुर्ण आख़ए तुम्हारे टाडी ने मेरे पापा को पोलीस से मार के खाए तल बढ़े है चलो बैठाओ क्या खाए क्या आए कि अ हलो डड़ी मैं हूँ फोन रखो मैं फोन रखता हूँ लेकिन पहले आप मेरी बात सुन लीजिए वसू के पिदाजी को आपने पुलिस के हाथों मार क्यों खिलाया अगर आप इस तरह डराओगे तो मैं वसू को भूल जाओंगा ऐसा समझ रहे हो एई डड़ी आपको अगर म कि वसू मेरी चान है अब फोन रखिये तुम्हारी बेटी कहा है डिली में कि कल वो यहां पर होनी चाहिए दस दिनों में तुम्हारी बेटी से मेरे बेटे की शादी होगी है झाल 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 दादा जी यह क्या पार्टी चल रही है हाँ बेटा साहब उपर बैठे हैं तुम्हें आते ही उपर बुलाया हाँ आओ रभी आओ तुम्हारे लिए मैंने इस पार्टी का इंतिजाम किया है आज यहां पर बहुत सारे बिलिनेर्स आये हैं और उनके साथ आई हैं उनकी बेटियां वो जिसने हाथ में ब्लैक रीबन मांदा हुआ है वह एंपी उपेंदर की बेटी है उससे शादी करोगे तो हमें पॉलिटिकल मदद मिलेगी वह वाइट टी-शेट में जो लड़की है वह एना रही है ओवर सीज में हमारे बिजनेस को डेवलप करने में काम आएगी वह लड़की जो लेकिन आप और मिसेश महता तो वह वह है और यह यह वह कहीं भी घूमें तो मिसेश महता ही रहने वाली है तुम उसकी बेटी से शादी करोगे तो वह मिसेश रवी बनेगी पैसे वालों के लिए यह आम बात है डोंट मिक्स बिजनेस औंड प्लेजर डड़ी वसू मेरी ज जाओ, तैयार हो जाओ वसू, तुम तुरंट मेरे घर पे आजाओ क्यों? मेरे डड़ी नहीं यहाँ पर छोटा सा स्वयम मर का आयोजिन किया है और वो चाहते हैं कि इन सारी लड़कियों में से मैं अपनी पसंद की लड़की चुनू अगर तुम आओगी तो मैं तुम्हें चुन लूँगा कोई गरबढ़ हो गई तो तुम मुझसे प्यार करती हो ना बहुत तो तुम्हें यहां आना होगा, बस रास्ते से अटिये क्यों हटू मैं? दोबारा मेरे रास्ते में आने की कोशिच मत कीजीगा क्यों होगा आप लोगों से मेरे डैडी ने क्या कहा यह मुझे नहीं पता लेकिन मैं इस लड़की को पसंद करता हूं हम दोनों एक दूज़े से प्यार करते हैं आप सबके सामने भगवान को साक्षी मानकर प्यार को साक्षी मानते हुए इसे अपनी पतनी स्वीकारता हूं कि यह कॉज़े है अ कि पॉज़े है यह आप में गश्याद से के अज़िग्माल में अल्यए अन्द बूस्पलिगों हुज और र报ी ने को आप मैंने और को आप ए उन दोनों को देख रहे हो, उन दोनों को कभी अलग नहीं कर सकते हैं, जैसा मैं कहूंगा वैसा करना, अपने बच्चों को बुला और उनसे कहो की, तुम्हारी पढ़ाई पूरी होने के बाद हम तुम्हारी शादी करवा देंगे, यह ड्रामा क्यों कर रहे हो? आपने कभी क प्राइदात कुल कोत्र ये सब कुछ नहीं देखते हैं उन्हें भरोसा देकर ही धोगा देना होगा उनसे कहो कि तुमने उनके प्यार को मान लिया है और पढ़ाई पूरी होने के बाद आप उनकी शादी करवा देंगे यह भरोसा दिलवाईये उन्हें पहले उन दोनों को अ होना इसे उन दोनों को अंदर बुला कर बात करो आप दोनों के पिताने एक समझोता किया है कि आप दोनों को पहले पढ़ाई पे कॉंसेंट्रेट करना होगा और पढ़ाई पूरी होने तक ना आप दोनों आपस में मिलेंगे ना बात करेंगे पढ़ाई पूरी होने तक अ फिर यह दोनों आपकी शादी करवा देंगे क्या आप दोनों को यह शर्थ मन्जूर है हमें मन्जूर है क्योंकि हमारा प्याँ छूठा नहीं है यह हमेशा ऐसा ही रहेगा मैं रेडी वेरी गुड फ्रम नाओ दी अग्रिमेंट स्टार्ट्स हमेशा इफ दोनों को यह है यह हमेशा अजे में जोनों को यह हमेशा है कि दादाजी डड़ी है क्या कोई मीटिंग है इसलिए मॉर्निंग फ्लाइट से मुंबई आप से मिलने कोई आया हूं है हलो हाई ए यह क्या कर रहे हो यह रहाय तो मैंने नहीं कहीं ती यह क्या क्या रहे हो यह लोग दो पनाते रहेंगें लेकिन तुम बीना मिले रह सकतीं हो क्या मुझसे नहीं नहीं हो पाएगा मुझसे भी पाएगा एक साल तक तुम्हें बिना देखे और बात की रहना है विए सोचят ही मेरा का रहा है एक साल कल जो कुछ हो इससे मेरा प्यार तुम्हारी प्रति और भी बढ़गया है अभी के अभी शादी करने का मन कर रहा है तुमसे तुरंट अपने स्पॉर्ट पर आ जाओ ना क्यों कि अभी के अभी तुमसे मिलने का मन कर रहा है ओके मैं तुरंट पहुँचती हूँ हलो कि अभी कि अभी क्या हूँ कौन से अभी है मैं तुरंट पहुचती हुआ है और अधे गंटे के बाद एक अरे तुरंट बुक करो लूँ आप पहुंच तहीं फोन करना है ठीक है ताद़ जी कौंसे फ्लाइट प्लीज कम सर इस वे कौंसे फ्लाइट प्लीज कम सर इस वे क्या हुआ है वाइजएक में एक्सिडेंट हुआ इसलिए हैदराबाद शिफ्ट किया है आजाओ क्या तुस्यार कर्क्ती वाइटißtिय शुए्ट मिन आटक्तों कि में आटेडि विर्वाइट अर दो म meant एकलिए कर दो कर दो कर दो कर दो हम मुंबई जा रहे हैं वापस नहीं आएंगे दिमाग सिर्फ तुमारे पास ही नहीं है कर दो कर दो उम्हाल तूलस घ्ला हुआ सही अार थी। ड़ी इसी वक्त से तुम्हे उस लड़की को भूलना होगा यहां से भागने की कोशिश की यह खाना ना खाने का कोई ना टक किया तो मैं तुम्हें मार डालूँगा मैं दिल्ली जा रहा हूं चार दिनों के बाद आऊंगा अगर यह भागने की कोशिश करे तो इसकी आंखे फोड़ देना इसका और उस लड़की के बीच कोई कम्युनिकेशन नहीं होना चाहिए और आगे क्या करना है वो मैं देखता हूं मेडम मेडम आपकी किताब स्वार्ण करने देखते है यह बुटा था तुम लोगों से कहा बुटाओ मेरी नहीं उठाओगे, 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 मेर हिस से कर रहा है इसे करो लेक्ट लेफ्ट राइट लेफ्ट शाम तक मैं आऊ तब तक ऐसा करते रहो एडम के खुछा है और तो कि अजय देया था मैर बाव डर्ला से ड्रश करेंदी फुछा करें में wykorब डर ज़ड है देंगे टिष्ट, रभी मिला थाप्ता है करके मुझे मिलने के लिए बुलाया पर पता नहीं तुम घबराओ मत चलो उसके घर चल के देखते हैं आज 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 कोई नहीं है वो लोग कहां गया है कब आएंगे उन्हें नहीं पता है सुनो मुझे बहुत भूग लग रही है हम घर में खाने के लिए कुछ है क्या कि अब लुकмен जाज आज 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 प्रचाचा के घर जाने हैं नहीं रहेंगे यहां का बास तु ठीक नहीं है बेटी एए गाड़ी निकाल चल मेटा अगर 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 आज चल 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 दीदी आये ना मुझे पानी चाहिए मैं देता हूँ नहीं मैं दूँगी भाई साब पहचाना मुझे मैं हूँ मैं मैं देता हूँ आये चाहिए कि अच्के अच्के चाहिए कि अंवर दीदी आये इंड़े नहीं करते हुए कि अंवरे टेनी उवर नहीं आइए कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कौन खोल कर सुर लो दुबारा अगर तुमने भागने की कोशिश की तो मैं तुम्हें जिन्दा जला दूँगा मार डालूँगा मैं तुम्हें इसे तुम खोकरी धमकी मत समझना बिटuésा डाझे, और यांगो आखाय की? क्या मुद्ये की बाचे? क्या को आखाए? झाल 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 पावनी तुम्हारा पोन आ रही हों हलो पावनी मैं रवी बात कर रहा हूं कहा हो रवी यहां वसर तुम्हें ढूंढ के पागल हो गई है रवी मैं तो मुंबई में हूं आज रात को आठ बजे तुम उसे मुझे फोन करने के लिए कह सकती हो उससे बात करना बहुत है रवी उसकी आंटी हमेशा उस पर नजर रखे रहती है उसकी मां को भी उसके पास नहीं जाने देते ठीक है मैं ट्राइ करके देखती हूं थैंक तरी गर्ल्फ्रेंड आ रही है वह क्या मेरे पास आ रही है लव यार आज का लोग खुब सूर्ती से ज्यादा इंसानियत को देखते हैं इसलिए वह तेरे पास ही आ रही है तो कुछ नहीं वासू को बस एक मेसेज देना था उसकी आउन्टी हमेशा उसके साथ ही रहती है तुम्हें लेक्चरर के पास जाकर रवी के बार में मैसेज देना होगा क्या मैं तुम्हें कुरियर वाइव लगता हूँ तभी तो हम तुमसे हेल्प मांग रहे हैं ना तुमने मेरा सबक्राइब कर दिया मैं तुम्हें कुछ भी करूंगा थैंक्स नॉप्रम्हाइब महामान ने काम किया था महात्मा गांधी ने जो काम किया था तो ना के लिए नोबत आ गई तुम लोगों की कोई है कि अच्छा तो तुम लोग लेक्चरर के काम से मुझे हटा कर कूरियर बॉय बनाना चाहते हैं कि अच्छा मुझे मसका लगा रहे हैं इसलिए मैं तुम्हें बहुत पसंद करता है तुमने लिखा है कि मैं कम्लीट नहीं गड़ाई मैं तो लिखी नहीं पाई टाइम नहीं पाई अग्वाणी सर्व एक्वाण्ट्स बहुत ही टफ सब्जेक्ट है इसलिए मैं डील करता हूं रवी कृष्णा साथ में बिजनिस करके अलग हो गए रवी मुंबई चला गया रवी किदर गया मुंबई गया जाते समय कृष्णा ने रवी को बाकी नहीं दिये 63,44,499 पैसे आई रिपीट रूपए नहीं पैसे क्या सोच रहे हो इस पैसे को एड़ दे रेट आफ 0.22% इंटरेस्ट के हिसाब से बराबर एक महिने के बाद मतब आज के दिन रात को आठ बजे उसका बेस्ट फ्रेंड उसके घर के दिवार के उस पार उसका इंतजार करे उसका बेस्ट फ्रेंड उसका पार्टनर उससे मिलेगा या नहीं कौन बताएगा वसंदरा तुम सबसे ज़्यादा दिवाग वाली हो ना जड़ा बताओ देगा सूप गुड़ झालish झालish झाल वाला हुई कर अब वद्राओ इंड आफसे प्रेंड लाँ थार। कशलो कशलो कहां जा रही हो? कप्रे चेंज करने के लिए यह साड़ी बीच में क्यू डाली है अटाओ कर दो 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 यहुD कि यह से हो रभी तुम कैसी हो बहुत कुछ हूँ और तुम मैं भी बहुत कुछ नहीं हूं रभी तुम्हारे बिना मैं खुछ नहीं रह सकती है जा करूं कुछ समझ नहीं आता रभी मेरी घर पर सब मेरी शादी के तेहर ही कर रहे हैं मैं तुम्हारे पास आना चाहती हूं लेकिन तुम कहूं मैं नहीं जानती हूं बहुत बुरी हालत है रभी दिन में रोती रहती हूं रभी प्लीज रभी तुम रोगी तो मैं सहा नहीं सकता। ध़ियू रभी रभी लब यूश दो क्रिवाइं रभी यूश दो भी कियो Buddy इभी अवेवम तक रिहा आए विधि किलाभी पून मत मुझे बात करो किलाद्ध बूल विधि फुन पून रागे मुझे बात करो किलाद्ध आड्ता ही है किलाद्श्च पून रए जल्दी पून रख नपलाद्ध किलाद्ध अभी ड्रेस पहने हुए कोई लड़की यहां पर आई थी फोन करने के लिए सच बोल अहां आई थी यहां से फोन किया उसने किया कहां किया मुंबई क्या मुंबई कि मुंबई कहां गई थी तो मैं कहां गई थी बातर में ट्रेस चेंज कर रही थी कि मुंबई करने गई कि और उससे जूट किरती है जूट बोलेगी मुझसे तुझे सबक सिखाने ही पड़ेगा लगता है वसु बहुत तकलीफ मैं दादाजी लगता है तुमने कोई बुरा सपना देखा सोचा नहीं दादाजी मैं वसु से मिलना चाहता हूं इसमय की जूट बुरा लेगी जूट हम से आफ दालंगी चोड़ेजी मैन मेरी जोड़े जूट को कर रहोंगी हात लगाए मुझे आधे थे सब्सक्री अ ψ ऑघ कर करह आया हमेड भाए ज प्युरुख्य से हुजंश फोया दीरे दीरे बेटी से प्यार होने लगा है क्या तुछे अ प्रिवार क्या होता है तो भाई लगता है दीदी को मिर्गा गाया इसे हुआ अरे लाना था तुर पे फूद हुआ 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 झाल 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 कर दो कर दो कर दो करहें थिया है потрसे दो सम्हेंे हैं जड़ा कियो करें लुट के लुझ ङकर दुट ग्राह तड़ दोनों के दोनों गधे हो तुम लोग एक को एक को सम्हाल नहीं पाए सिर्फ खाखा कर मोटे हुए जा रहे हो शर्म आती है तुछ पर तेरी बेटी भाग गई और सुब़ सुब़ यहां पीने बैठ गया तुछ जा जा तलवार लेकर जा काट के रग दे उन दोनों को जा सोच क्या रहे खा खा कर मोटे हो रहे हो तुम मेंसे एक भी उस लड़की को पकड़ नहीं पाया शर्म आनी चाहिए तुम लोगों को अकेली वो अकेली तुम लोगों को दोगा दे कर भाग गई क्या कर लिया तुम लोगों ने मेरी बेटी है मेरी प्यारी बच्ची है देख लिया क्या क् तो काट कर रख देता उससे टुकड़े टुकड़े कर देता उसके पर तू देख हाथ पर हाथ दरे बैठाए या अगर तुबार एग विशब दोला तो ये पोतल घुशेर दूँगा एरे हाट तू क्या मारेगा मुझे मैं ही तुझे मार डालूंगे बालूंगे बालूंगे भालूंगे डटर टे performance उरू प्रॉण भालूंगे लए हेलो मैं हूँ शंकर पहलवान मेरी बेटी तुम्हारी घर मुंबई में आई है क्या वासू तुम्हारी बेटी यहां नहीं आई है आई तो दोनों पैर तोड़ कर ठेक दो हलो हलो उसकी तो हट अंकल अंकल रवी तुमने लिख लिया ना जैसा अलो मेरा बेटा भाग गया है वो लड़की उसे ढूंटे वे यहां पर आई और फस गई है तो क्या करें इसे खत्म कर देंगे तो कोई समस्या नहीं रह जाएगी पंडित नाम का एक आदमी है अच्छा शूटर है अगर उसे सुपारिदी तो काम होने की गैरेंटी है एक घंटे के अंदर उसे यहां भीजो वह पांच पेटी लेगा दस पेटी देता हूं तुमसे मिलने के लिए कोई आया है रवी वह सु कहां है आओ मेरे साथ हलो पंडित कैसे हो हाँ नमस्ते नमस्ते वर्ली सीफस आश्रवाद बंगले से एक सुपारी मिली है वहां राजिंद्र नाम का एक आदमी है पांच पेटी की सुपारी मिली है तुम जल्दी पहुंच जाना हां ठीक है पंडित वह लड़की बगल वाले रूम में है स्लम में रहने वाली है पांच लाक रुपे लाश तक नहीं मिलने चाहिए मालिक छोटी बच्ची है मालिक तुम अपना मुबंद्रा का आप जल्दबाजी कर रहे हैं मालिक पैसा काम के बाद तुम यहीं रुको मैं सराज आकर देखते हूं नेमस्ते अंकल वसु है क्या नहीं है नहीं है कहीं गई है कहां गई है वो रवी से मिलने मुंबल गई है अचे शक्र वह कमीना यहीं पर खड़ा है जाइकर खाटके रखतो उसे अचाओ यहां से वागजाओ चीर देखेंगे रहरा है अचे बाच दालें तुझे हुआ है कि कि रवी तुमसे खुद मिलेगा तुम यहां मत रुखो तुम यहां से जल्दी चली जाओ जाओ वो तुमें बार डालेंगे करनाओ मत सुम यहां से जल्दी हो तुम मत रहे जर बालेंगे भ़ो अवे बाललत reciprolijk यहां मत करना प्र types पर जा है जिल्दी करो गारो उसे छोड़ा मन आज बच के जाने नपाए अज़ दाला उसे टुकले टुकले कर दो उसके वहाँ पर रह जाओ देख क्या रह जाओ मा डालो उसे काट के रख दो उसे इपर के पीछे बाद ले बाद ले बाद कर दो कर दो कर दो कर दो और दो और वाल कर दो प्रवला लो उन्यातों कीवा के पां से भाग जाएका माड़ा लो उसे है हॉ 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 है हॉश हॉ आप से ग। कर दो तो... करा कर दो मुंब्बे, भा हिखा कै बाई बाई पर जो इंफर्मेशन मिली उसके अधार पर आपका बेटा है दराबाद गया था उस लड़की से मिलने उसके घर भी गया था वहाँ कुंडोस उसका जगड़ा हुआ उसे काफी चोट भी आई थी पर उसके बाद फिर वो कहा गया कुछ पता नहीं कितना नीचे गिर गया है वो वो लड़की सुन्दर भी नहीं है कोई जायदाद भी नहीं है उसके लिए वो क्यों मार खाता फिर रहा है चीचे इस रोग को क्या कहते हैं प्यार में उच नीच का पता नहीं चलता एक बारी बीमारी पकड़ दी तो मरते दम तक नहीं छोड़ती आप बेफिक्र रहे है पंडित पे मेरा पूरा भरोसा है जाहे कुछ भी हो जाये वो लड़की को जिन्दा नहीं छोड़ेगा उसे मार के रहेगा कर बिकल नहीं कर दोकर रहेगां कर रहेगा कर दो अबनां में चलता मेंगा पंड़त कर दो ₹रा बारे पक कर दोद में आपके नहीं o Scandin剛剛 च that talks । unless the day कर दोचक बंदाग बन कर दो कर दो े tahu हुआ अविश triple कर दो चैंठो करना की एbbe कि आंव जा हुआ ओर जाम घाम कर नहें जार जार जाध जार को पनीय दिर, घर्म ऴार दी, जर्म वारिक्स का था सकत। तोदंफ मुट्प करे नीज में चिके ले ले सया हूंब रभी, रभी, रभी. रभी, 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 वसू वसू आदsy आज़ा क्यों forgot qura मुझसे बात करौ वसू ए वसू posição और में हुआ नौने वसु तुमहारा रवी वसू मा वसू तुम ठेक तो हो बसू तुम प्रेंज़ क्यों पूती रभी कुछ नहीं होगा बसू सप्डी हो जाएगा बसू बसू हमारे निवर बहुँ है रभी तुम दरो नहीं मैं थ्याओ यहां ऐखा काै अधयेगारा किया वे उस तिरंफ जा रही थी झाल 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 कर से भाग कर आयो जी यहां से साथ किलुमेटर दूर एक जगह है वहां बे फिकर रह सकते हो यह ले लीचिये यहां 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 प्लीज तुम्हारे प्यार के लिए मैं अपनी जान देदूंगा अगर किसी को नहीं बताऊंगा शुक्रिया तठाटाँ जल्ये तठाटाँ थीक्यू नहीं कर दो कर दो कर दो कर दो सुनिए पाव किलो बिल्डी दीजिए यह भी एकिलो दे दीजिए कर दो कर दो कर दो कर । ख wirelessbec अ कर दो ठादर लंगर सेले को कर अंद अ अ उन उनल पंद कर दो है झाल फ … वर रवी! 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 आढ़ zm다 कर वा रख inform रवी वसो वसो रवी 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 राव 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 रा कर दो दो जरुछे… चार दो कर दो नही रอง नही हॉआ गाई जहाई यहाई यहाई भाई जहाई मैं मैं ओग। यवी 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 यव impatient ऑग धऄ और दॉग संब नार में aynı कि शाब भुट। लुग पंज करें आ Weg सकते हैं रवी बाव दो आप हुं को बावी बावी जान झार बावी बावी बावा बावब बाव बाल प्लेव थरीज आप आंच्यो फजो प्यास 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 छी डड़ी आप जैसे बड़े लोग असल में हम बच्चों को क्या चाहिए ये ठीक से जानते ही नहीं हो कूल गोत्र जाती पैसा गरीबी ऐसे वी सवाल करके आप जैसे लोग हम प्रेमियों को अलग करना चाहते हो हम बच्चों में भी तो मन होता है और वो बहुत ही छोटा है उसे क्या चाहिए इसे कभी आप लोगों ने जाना ही नहीं टैड़ी ठीक है कल सुभा ठीक ग्यारा बजे असेम्मली के सामने बीच सडक पर वसू के गले में मंगल सूत्र पहना कर मेरे प्यार की ताकत दिखाऊंगा मैं आप और आपका पैसा ये किलर्स और ये आपकी पुलिस आप सब लोग मिलकर हमें बस रोक कर दिखाईए कल सुभा ठीक ग्यारा बजे असेम्मली के सामने बीच सडक पर नाम के कमिशन नहीं है करो एक लड़के को नहीं पकड़ पाए क्यों ड्यूटी करते हो तुम कि देख क्या रहे हो तुम लोग जा पकड़ो उन सबको वो कि कहां है तुम्हारा फ्रेंड शादी या नहीं है जार वहाँ पाड़ चुपर मंदिर में है सर एक इंफर्मेशन दूँ शादी चार मिनार में मजाग कर रहा है ठीक है सर मजाग नहीं करते हैं इसे क्या बात करना है अंदर डॉल कर चार डंडे मारों सच बताने लगेगा और वह इन्हें हैं एलो डिपार्टमेंट मेरे सामने मेरे स्ट्रूडेंट्स को ब कि आपकी भलाही के लिए कह रहा हूं मैं स्टुडेंट से पंगा मत लीजिए पंगा लिया ना तो कपड़े पड़ जाएंगे कम तू गेट नमर बन कर भोच को जांगे और गरे से ऻुपने थेसे घाष्या को जाएंटने लाएंट मारो देढ़िप लाएंटने समक अफस्ट्रास तुम्हारी सीटी से एक भी स्टुडेंट नहीं आने वाला, ये मैं जानता हूँ किया मैं? अरे आज़े बाड़ के क्या देख रहे हो पीछे देखो हलो इदार मुदेख लेख स्टुडेंट्स पंगा मतलोग कहा था ना अब मार के दिखाओ देख क्या रहे हो फायर शुरू करो सर इनमें मेरी बेटी भी है सर इस्पेक्टर ड्यूटी में कोई रिष्टा नहीं होता सर आपकी बेटी भी है सर स्टुडेंट्स पे फायरिंग के बारे में सोचना भी मत यह स्टुडेंट्स है क्या करेंगे कुछ भी नहीं पता यह शांत रहे तो यह अच्छा होगा अगर यह भड़क गया ना तो याद रखना यहां का जो स्यम है ना तो उसके अंदर ताकत है रोकने की और ना तो दिल्ली में बैटे पीम के अंदर धिर तो भगवान कोई कुछ करना पड़ेगा मिस्टर स्टुडेंट्स के पावर से सारा स्टेट हिल जाता है पता है न आपको यह सही कह रहा है शांत रहना होगा गडवड़ हो सकती है कमिशनर हो कर ऐसी बात कर रहे हैं शर्म नहीं आती तुम्हें कि डैड़ी सुबा ठीक ग्यारा बजे एसेमली के सामने बीच सडक पर इसे मंगल सुत्र पहनाओंगा कहा था ना घड़ी देखिए ठीक ग्यारा बज रहे हैं कि अधर बजेखिए रहे हैं मंगल सुत्रे की तीन गाठे बांदूंगा हर गाठ के लिए एक मिनिट लगेगा अगर रोक सकते हो तो रोक लीजिए पहली गाठ अगर मेरा बेटा कुछ करता है तो मैं उसे माटा दूंगा छोड़ना नहीं मैं उससे बेटा बेटा है अभी मालूप पड़ा कभी पीता का फर्ज भी निभाया है हमेशा पैसों के पीछे भागे हो कभी बेटे को प्यार दिखाया है पैसा लेके क्या उपर ज लुक्त मेरी आपैसों च्ले जा जाओ सुर्पीज चलिए प्लीज सदी चलिए यहां से चलिए प्लीज रवी तो मंगल सुत्र बाहन रहा है ये शांकार वो मंगल सुत्र बाहन रहा है रोक उसे इख हट हट रोक उसे रोक उसे रोक आठ तरी इती हिमत हचम तुझेत हमेट दूगि shankar he bhai मेरे बेटि की शादी हो रही है एसे हां से लेला है छोड़ दो मुझे थीसरी गाट बोल! इस्कार्मा लोभा भॉभा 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 भॉ मैंने कभी तुमसे ठीक से बात नहीं की, बुरा मतमानना हाँ ए रभी, ये क्या रहे